नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel B positive में। और शुरू करते हैं Paanch ka punch, एक ऐसा प्रोग्राम जिसके तहत उस दिन के हम पांच Current affairs टॉपिक को पिक करते हैं, उनमें से पांच पांच फैक्ट्स के साथ उसको आपके साथ डिस्कस करते हैं। आइए जान लेते हैं आज के जो हमारे पांच टॉपिक्स हैं वो कौन-कौन से हैं। सबसे पहले IPCC, CBI, हम जानेंगे ANTI DEFECTION LAW क्या होता है, GST के बारे में, और एनएफएचएस जिसका नाम है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। आइए शुरू करते हैं। आज की शुरुआत हम ज्ञान की बात से करते हैं। तो आज का ज्ञान जो है वो ये है कि समस्या तब तक समस्या ही बनी रहती है जब तक उस समस्या का हम सामना नहीं कर लेते। और ये हमारी बिल्कुल सच बात है कि समस्या हो या चुनौती, सबसे पहले हमें उसे सामना करना है। सामना करने के बाद उसका सलूशन खुद ब खुद उसके सामने आ जाता है। चलिए आज का डिस्कशन शुरू करते हैं। डिस्कशन में हमारा पहला जो टॉपिक है वो है ANTI DEFECTION LAW. जैसे कि आप न्यूज़ में देख रहे होंगे कि बहुत सारे जो हमारे लीडर्स हैं वो एक पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। तो इसी चीज़ को रोकने के लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रावधान है जिसको ANTI DEFECTION LAW के नाम से जाना जाता है। डिफेक्शन का खुद का मतलब होता है चेंजिंग पॉलिटिकल पार्टीज़, या हिंदी में बोलें तो दल बदल। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि अगर हमें किसी भी गवर्नमेंट में स्टेबिलिटी लाना है तो उसकी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि एक पार्टी अगर सत्ता में है और उसके जो एमएलए या एमपीज़ हैं वो किसी कारणवश उस पार्टी को जो सत्ता में है उसको छोड़कर किसी और पार्टी के साथ जुड़ जुड़ जाएंगे तो हमारी जो गवर्नमेंट होगी वो स्टेबल नहीं हो पाएगी और कोई भी जो स्टेप्स हैं वो स्ट्रांगली उठा नहीं पाएगी। ANTI DEFECTION LAW को इंट्रोड्यूस 1985 में किया गया था बाय राजीव गांधी। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के टेंथ शेड्यूल में भी मेंशन है, या हम बोल सकते हैं कि दसवां शेड्यूल जो है वो ANTI DEFECTION LAW पर ही आधारित है। This law punishes individual MP और MLA for leaving one party to another party. अभी इसमें क्या होता है, मैं एक छोटा सा ब्रीफ आइडिया आपको दे देता हूँ कि अगर किसी पार्टी का कोई एमएलए किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लेता है तो उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है उनकी एमएलए या एमपी पोस्ट से, और वो एज ए सिविलियन या नॉर्मल जो हमारे सिविक सिविलियन बन जाते हैं, मतलब उनका जो एमपी एमएलए का जो पद होता है वो उनसे हट जाता है। स्पीकर जितने भी डिस्क्वालिफिकेशन के केसेस होते हैं एमपी एमएलए के वो डिसाइड करते हैं। तो ANTI DEFECTION LAW का ओवरऑल मीन्स ये हुआ कि किसी एक पार्टी के जो एमपी एमएलएज हैं वो बीइंग एमपी एमएलएज किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन नहीं करें। हालांकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आज़ादी है कि आप किसी भी पार्टी को कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, तो अगर आप एक पार्टी के एमपी एमएलए हैं और किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन करते हैं, आपका पूरा हक है आप उनके पास जाइए और ज्वाइन हो जाइए दूसरी पार्टी में, बट आप जो एमपी और एमएलए थे उस पद से आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इस पूरे जो सिस्टम को ANTI DEFECTION LAW कहते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। आगे बढ़ते हैं, आज का हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो है CBI. ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में हम पढ़ ही लेते हैं न्यूज़ क्या है। Three accused created situation that led to Mahant Giri suicide. अभी CBI ने एक चार्जशीट पुटअप की है हाई कोर्ट के सामने, और उसमें जो हमारे महंत गिरी थे उन्होंने सुसाइड किया है। तो उन्होंने बोला कि उनके जो डिसिपल थे या उनके जो शिष्य थे उन्होंने ही उनको मेंटली हरास किया है, जिसकी वजह से उन्होंने सुसाइड किया। चलिए ये तो न्यूज़ थी, बात कर लेते हैं कि CBI क्या है। तो CBI जैसे हमें पता है stand for Central Bureau of Investigation, नाम में ही इसके इन्वेस्टिगेशन है, इसका मतलब देश का ये अग्रणी या प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है। ये काम करता है, मतलब CBI जो काम करता है वो Ministry of Personnel Public Grievances and Pension के अंडर काम करता है। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। 1942 में ये स्पेशल पुलिस इस्टेब्लिशमेंट के तहत फॉर्म हुआ था। इसके डायरेक्टर जनरल सुबोध कुमार जायसवाल हैं। इनका अपॉइंटमेंट, मतलब जो डायरेक्टर जनरल होते हैं हमारे CBI के, इनका appointment central government of India करती है। अब कुछ चीज़ें और हम जान लेते हैं CBI के बारे में। CBI हमारा, जैसे हमने बता दिया कि चीफ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है इंडिया की। इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें इसको मिलती हैं। ये आरटीआई जो राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट है हमारा, उसके तहत इसको एग्जेम्प्ट रखा गया है। मतलब हम CBI के अंदर जो चीज़ें हो रही हैं या उन्होंने जिस केस की छानबीन की है उस केस के लिए हम आरटीआई फाइल नहीं कर सकते, उनसे कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मांग सकते। दूसरा है कि जो हमारा CBI होता है वो लाइजनिंग विद इंटरपोल, जो लाइजनिंग जो एक दूसरे से इंफॉर्मेशन शेयर करना या उनके अकॉर्डिंग काम करना, वो लाइजनिंग करता है इंटरपोल से। इंटरपोल का हमारा मतलब इंटरनेशनल पुलिस से होता है। इसका जो मोटो है वो है इंडस्ट्री, इम्पार्शियलिटी एंड इंटीग्रिटी। तो CBI अभी आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है IPCC. IPCC है क्या, IPCC क्यों न्यूज में है, पहले ये जान लेते हैं। अभी क्या है कि जर्मनी ने more than thousand crore rupees India को हेल्प करने के लिए अनाउंस किया है फॉर फाइटिंग क्लाइमेट चेंजेस। अभी एक्चुअली जो हमारा जर्मनी है उससे बहुत सारे टाई अप हैं, वो ऑलरेडी इंडिया में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है, जैसे areas of energy, sustainable urban development, management of natural resources and agriculture technology. इन सारे जो हमारे टॉपिक्स हैं या इन सारे जो एरियाज़ हैं इनमें जर्मनी हमारा साथ दे रहा है, फिनेंशियली हमें सपोर्ट कर रहा है, टेक्नोलॉजिकली हमें सपोर्ट कर रहा है। तो जर्मनी की गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है और उन्होंने कहा है कि every fifth person of this planet is an Indian, और without Indian you can't solve the big problems of the world. तो ये जाहिर सी बात है कि अगर पांचवा इंसान इंडियन है तो हमें कहीं ना कहीं इंडिया की सपोर्ट करनी चाहिए। जर्मनी की ये मानसिकता दिमाग में आई है, तो उन्होंने एक बहुत बड़ी रकम दस हज़ार करोड़ का एक हेल्प किया है इंडिया को। तो ये तो था न्यूज़ क्या है। आगे हम देख लेते हैं IPCC क्या है। IPCC stand for International Panel on Climate Change. तो जो क्लाइमेट चेंज की सबसे बड़ी बॉडी है वो IPCC ही है। यह एक इंटर गवर्नमेंटल साइंटिफिक बॉडी है और ये यूनाइटेड नेशंस के अंडर काम करती है। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो नॉलेज को है उसको एडवांस करना और इफेक्ट्स को देखना जो ह्यूमन इंड्यूस्ड क्लाइमेट चेंजेस हैं। यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक है, वहाँ पे ह्यूमा की जगह ह्यूमन है, ह्यूमन इंड्यूस्ड क्लाइमेट चेंजेस जो हैं। इस्टेब्लिश हुआ था IPCC 1988 में, इसको किया था वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने और यूएनईपी ने, United Environment Programme, United Nations United Nations Environment Programme ने। लेटर इन दोनों के बाद यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने इसे इंडोर्स कर लिया था। तो एज ऑफ now ये जो IPCC है वो यूनाइटेड नेशंस की एक बॉडी है। इससे पहले जो इसकी पेरेंटल बॉडी थी या जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन थे वो डब्ल्यू एम ओ और यूएनईपी थे। तो कभी कभी पूछ दिया जाता है EXAMS में कि IPCC मतलब जो फॉर्म हुई थी वो यूनाइटेड नेशंस के अधीन ही हुई थी या इसकी पेरेंटल जो बॉडीज़ है या पेरेंटल जो गवर्नमेंट वो गवर् ऑर्गेनाइजेशन है वो कोई और था। तो हमें ध्यान देना है कि डब्ल्यू एम ओ और यूएनईपी ने इसको सबसे पहले इस्टेब्लिश किया था, बाद में ये हमारा यूनाइटेड नेशंस के जो स्कीम्स हैं उसके तहत इसको इंडोर्स कर लिया गया था। हेडक्वार्टर इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। IPCC को 2007 में नोबल का पीस प्राइज़ भी मिला हुआ था। करंटली अभी IPCC के जो चेयरमैन हैं या जो चीफ हैं वो हैं कोरियन इकोनॉमिस्ट हाउसिंग ली। तो अभी थोड़ा बहुत IPCC के बारे में एक आइडिया हो गया होगा। IPCC जो हमारे क्लाइमेटिक चेंजेस रहते हैं उनके बारे में बहुत ज़्यादा कंसर्न रहता है। सारे जो नेशंस हैं उनको एक जो बैकग्राउंड है वो प्रोवाइड करता है या एक ट्रैक है वो प्रोवाइड करता है, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। IPCC does not conducted original research, वो मतलब कोई ओरिजिनली रिसर्च नहीं करता, बट जो भी कॉम्प्रहेंसिव जो इंडिसेस होते हैं या रिपोर्ट्स होते हैं उन पे अपना असेसमेंट देता है। असेसमेंट इसका तीन तरीके से होता है। Risk on human induced climate change, कि जो ह्यूमन्स हैं वो कितना ज़्यादा रिस्क इंड्यूस कर रहे हैं हमारे एनवायरनमेंट को, और ये जो हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसका पोटेंशियल इम्पैक्ट क्या पड़ सकता है, और पोटेंशियल जो ऑप्शंस हो सकते हैं जो प्रिवेंशंस के, उनको ये गाइड करता है। तो I hope IPCC के बारे में एक आपका अनुमान या आइडिया लग गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आज का हमारा चौथा जो टॉपिक है वो है GST पे। GST खुद में एक बहुत बड़ा टॉपिक है। आइए जान लेते हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से हमें कितना GST को कम से कम जानना ही चाहिए। न्यूज़ में क्या है, न्यूज़ तो जैसे हम किसी भी न्यूज़पेपर का एक इकोनॉमिक सेक्शन देखेंगे तो उसमें कुछ ना कुछ GST से रिलेटेड आता ही रहता है। अभी हाल फिलहाल जो हमारे IT ministers हैं उन्होंने मोबाइल मेकर से जो है वो मीटिंग की है, क्योंकि अभी बजट के इनपुट लेने हैं तो उसमें GST का बहुत ज़्यादा रोल आता है। GST है क्या ये जानते हैं? आपको पता ही है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है, एक कॉम्प्रिहेंसिव डेस्टिनेशन है टैक्स का। इसने सारे इनडायरेक्ट जो टैक्सेस थे उसको कंज्यूम करके या कंबाइन करके एक नया GST टैक्स बनाया गया है। जो हमारे इनडायरेक्ट डायरेक्ट टैक्सेस थे वो जैसे वैट हो गया, VAT means value added tax, इसके बाद एक्साइज ड्यूटी होगी, सर्विस टैक्स हो गया, और बहुत सारे टैक्स जो होते हैं वो सारे एक में मर्ज करके GST बना दिया गया। जी GST जो हमारा टैक्स स्लैब है, GST itself indirect tax, क्योंकि जब GST फॉर्म हुआ था 2007 में, सॉरी 17 में, उस टाइम पे इस तरीके के बहुत क्वेश्चन आए थे कि GST is which kind of tax, direct tax, indirect tax, service tax और what ever it is. तो हमें वहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्स ही करना था और अभी भी इनडायरेक्ट टैक्स ही है, यही हमें करना है अगर आगे कुछ आता है। इसके फाइव टैक्स स्लैब्स हैं, zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent. इसमें इन स्लैब्स का मीन यही है कि जो हमारी मैंडेटरी गुड्स से लग्जरियस आइटम्स तक हैं उनको इस क्राइटेरिया में डिवाइड किया गया है। जीरो आइटम्स वो हैं जो बहुत ज़्यादा मैंडेटरी हैं, लाइक फूड ग्रेन्स हो गया, जो खाने की चीज़ें होती हैं उनको उनको जीरो स्लैब में रखा गया है या कहीं ना कहीं फाइव स्लैब में रखा गया है। ट्वेल्व में जो मिड की चीज़ें हैं जो हमें कहीं ना कहीं ज़रूरत होती है बट उतनी नहीं, अगर उनके बिना भी काम चलाया जा सकता है। Eighteen percent and twenty eight percent का मेन काम होता है लग्जरियस आइटम्स से, जैसे हमारा कार्स हो गया, एसीज हो गया, कॉस्मेटिक्स के आइटम्स हो गए, तो उनको ट्वेंटी एट और एटीन का जो हमारा टैक्स स्लैब है उसमें रखा गया है। कुछ ऐसे आइटम्स हैं जो GST से आउट रखे गए हैं, मतलब not included in GST, वो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, अल्कोहलिक ड्रिंक्स और इलेक्ट्रिसिटी, ये GST से बाहर रखे गए हैं। GST इंडिया में लॉन्च ऐसे पहले था, फर्स्ट जुलाई 2017 को हुआ था। लॉन्च किसने किया था? President of India. इस यहाँ पर एक चीज़ और हम बताना चाहते हैं कि जब भी किसी भी चीज़ का जनरेशन होता है या नई चीज़ आती है तो वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही उस चीज़ को लॉन्च करता है। और आपको पता है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो होता है वो हमारा जो गवर्नमेंट होती है या जो काउंसिल ऑफ गवर्नमेंट होती है उसकी एड एंड एडवाइस पे काम करता है। तो अगर पीछे देखा जाए तो गवर्नमेंट का ही हाथ होता है, बट सामने जो हम फोटो दिखाते हैं या सामने जिसका हमारा जिस जिसकी वजह से वो एक्ट या कोई स्कीम हमारे उसमें सतह पे आती है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के थ्रू ही आती है। रबर स्टैम्प ऑफ मतलब रबर स्टैम्प भी कहा जाता है कई कई जगह इंडियन प्रेसिडेंट को। तो this is all about president की क्या पोजीशंस हैं। इसके बाद जो टैक्स है वो हमारा थ्री कैटेगरीज में लेविड होता है, मतलब कौन कौन से लेते हैं वो सी जी एस टी मतलब सेंट्रल जी एस टी होता है, एस जी एस टी मतलब स्टेट जी एस टी होता है, आई जी एस टी मतलब इंटीग्रेटेड जी एस टी होता है। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जा रहा है बट स्टिल मैं आपको एक छोटा सा अनुमान दे दे रहा हूँ कि इनको कैसे कैटेगराइज किया गया है। सी जी एस टी इस जो सेंट्रल का है इसका मतलब है कि एक ऐसा प्रोडक्ट जो सेंट्रल से सेंट्रल की को जा रहा है। एस सी GST जो होता है, जो एस GST होता है वो स्टेट का होता है। सपोज कर लीजिए कि कोई कोई आइटम यूपी ने बनाया है तो यूपी से वो आइटम जाके, आइटम मैन्युफैक्चरिंग जहाँ हो रहा है वो यूपी में हो रहा है और जो जहाँ सेल हो रहा है वो एमपी है, तो वहाँ टैक्स जो होगा वो यूपी गवर्नमेंट को भी मिलेगा as well as MP government को भी मिलेगा। और आई जी जी आई GST जो है वो इंटीग्रेटेड हमारा GST है। इंटीग्रेटेड मतलब होता है कि कोई ऐसा आइटम जिसमें हम स्टेट को भी मिलेगा और हमारे जो सेंट्रल है उसको भी मिलेगा। तो I hope जो सी जी एक्चुअली टाइम कम होने की वजह से थोड़ा सा और मैं विस्तार में नहीं या पीपीटी में इतना स्पेस नहीं था कि मैं आपको और बता पाता, बट स्टिल एक छोटा छोटा यही है कि जो जिसका अगर स्टेट से कोई रिलेटेड है तो मतलब है कि स्टेट उस टैक्स को इम्पोज करेगा और वो लेगा। अगर आई GST है इसका मतलब है कि बोथ सेंटर एंड स्टेट उस टैक्स को लेंगे, और अगर सी GST है तो इसका मतलब है कि वो सेंट्रल ही उस टैक्स को कैरी करेगा और लेगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, आज के आखिरी दिन का आखिरी टॉपिक है national family health survey. News में क्यों है? क्योंकि अभी एक न्यूज़ आई है कि फर्टि जो फर्टिलिटी रेट है वो हमारे बिलो रिप्लेसमेंट लेवल से, मतलब जो रिप्लेसमेंट लेवल था उससे बिलो है। अभी हम जानेंगे कि हमारा जो बिलो रिप्लेसमेंट लेवल वो क्या रहता है और फर्टिलिटी रेट क्या है वो जानेंगे। ये सिग्नल्स, ये न्यूज़ में यही है कि अगर हमारा फर्टिलिटी, जो फर्टिलिटी रेट है वो रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे है तो इसका मतलब है कि हमारी जो पॉपुलेशन है वो स्टेलाइज, जो स्टेबल स्टेज में है। तो ये तो न्यूज़ थी। हम अब देख लेते हैं कि आज का हमारा जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है उसके बारे में क्या-क्या हम जान सकते हैं। तो ये जो सर्वे है वो ministry of health and family welfare के द्वारा रिलीज़ किया जाता है। एन एफ एस एस provides करता है बहुत सारे इंडिकेशंस को, जैसे कि हमारा पॉपुलेशन से रिलेटेड, फैमिली प्लानिंग से related, child and maternal health से रिलेटेड, ये चार चीज़ों को कैटर करता है। ये कैरी आउट कैसे होता है? एक्चुअली जो थर्ड सेशन इसका था उसमें टीम इंडिविजुअल क्वेश्चनरीज से गए थे, वहाँ पे लेडीज़ से बात हुई थी fifteen to forty nine ages की जो इन बिटवीन की जो हम मतलब वीमेंस हैं उनसे बात हुई थी, उन उनके उनसे पूछा गया था उनके जो फिजिकल या उनसे बोल सकते हैं उनके मेंटल जो स्टेबल या उनकी जो चीज़ें हैं उनसे उनके बारे में पूछा गया था, उनकी हेल्थ के बारे में पूछा गया था, पॉपुलेशन को लेके उनकी क्या नॉलेज है या उनका क्या कहना है उसके बारे में पूछा गया था। और यही मेन के साथ भी हुआ था जो कि फिफ्टीन और फोर्टी नाइन के बीच में थे। तो उसके बाद ये कंक्लूड किया गया था। ये इसका ये फिफ्थ राउंड था, मतलब नाइनटीन टू थाउजेंड नाइनटीन और ट्वेंटी का ये पाँचवा जो सेशन था। और इससे पहले जो चौथा सेशन था वो कंडक्ट किया था गया था दो हज़ार पंद्रह सोलह में। इसमें बहुत सारे डेटा प्रोवाइड्स होते हैं। इस बार का जो डेटा है वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो अभी जो टी एफ आर आया है, मतलब टोटल फर्टिलिटी रेट जो है वो टू पॉइंट ओ है, वाइल रिप्लेसिंग फर्टिलिटी रेट। तो अब यहाँ पे बताते हैं कि जो फर्टिलिटी रेट का एम था वो क्या था।
अभी 2.1 रखा गया था कि हमें ये एम रखना है, बट शायद इंडियंस में बहुत अच्छी सी ये सोच आ गई है कि हमें फर्टिलिटी रेट कम करना है, तो 2.1 हो गया है। फर्टिलिटी रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट का मतलब होता है कि दो लोग हैं, अगर एक पेरेंट यूनिट है, मतलब हस्बैंड एंड वाइफ हैं, तो वो दो बच्चों से ही उसको रिप्लेस कर रहे हैं, तो वो हमारा रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी फर्टिलिटी रेट होता है। अभी आपको समझ में आएगा, अगर दो लोग हैं तो उनके दो ही बच्चे हैं, तो this is called replacement fertility rate. और अगर एम था कि 2.1 तक हो जाए, बट अगर कहीं दो हैं और उनके तीन बच्चे हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि this is exceeding, जो एक्सीडिंग है वो हमारा रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट को उसको एक्सीड कर रहे हैं। तो अभी एज ऑफ now हमारा two point two, two point O ही है, मतलब दो के दो ही हैं, तो बहुत अच्छी ये हमारे देश के लिए बात है। फाइव ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ का टी एफ आर मतलब टोटल फर्टिलिटी रेट जो है वो दो से ज़्यादा है। वो कौन-कौन से हैं, एग्जाम में ये आ सकता है, इनमें से कोई एक आ जाएगा, या हो सकता है कि कितने राज्य थे, बाकी सारे राज्य दो से नीचे हैं, इसका मतलब उनका डेटा बहुत अच्छा है। जो दो से ऊपर है उनका नाम हमने इस स्लाइड में दिया है। बिहार है जिसका थ्री है, मेघालय है जिसका 2.9 है, यूपी है जिसका 2.4, झारखंड है जिसका 2.3, मणिपुर है उसका 2.2। अभी आप ये जो 3, 2.9 ये इससे समझ गए होंगे ना कि अगर कोई एक पेरेंट है, बिहार का 3 है, इसका मतलब है कि अगर कोई पेरेंट है तो उनके तीन बच्चे हैं, तो उनका जितना भी कॉमन होल हमने डेटा कलेक्ट किया और जब देखा तो जितने उनके पेरेंट्स हैं उनके तीन तीन बच्चे के हिसाब से, भले ही किसी के हैं, किसी के एक है, किसी के दो हैं, बट जो ओवरऑल हमारा जो रेशियो है वो थ्री का आया है। Two point three, two point two अभी आपके समझ में आ गया होगा कि इस वजह से अगर कोई रिपोर्ट आती है अगर वो है तो उसका क्या मतलब है। रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट भी बता चुके हैं कि अगर कोई पेरेंट है तो उनके कितने बच्चे हैं। अगर रिप्लेसमेंट मतलब होता है कि हम दो और हमारे दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका फिफ्थ पॉइंट जो है वो बता रहा है कि इस सर्वे में एक कंसर्निंग इशू भी आया है, वो ये था, ये बहुत पहले से आ रहा है क्योंकि इंडिया के पास बहुत सारे संसाधन ऐसे नहीं जुट पा रहे हैं कि वो जो एनीमिया करके एक डिसीज़ है उसको कंट्रोल कर पाए। तो इसमें ये भी दिखाया गया या बताया गया कि एनीमिया का जो है वो वीमेन और चिल्ड्रंस में बहुत ज़्यादा राइज हुआ है। एक और वर्ड आता है थैलेसीमिया। तो एक छोटा सा मैं यहाँ पे मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ कि एनीमिया और थैलेसीमिया में डिफरेंस क्या है। ये दोनों ही हमारे ब्लड से रिलेटेड क्या कहते हैं इश्यूज़ हैं, टॉपिक्स हैं या डिसीज़ेज़ हैं। एनीमिया का मतलब होता है कि किसी भी लेडी का या किसी भी चिल्ड्रन का या किसी भी मेल फीमेल कुछ का, उसका खून जो ब्लड है, ब्लड का जो लेवल है, मतलब जो ब्लड के अंदर जो जैसे हीमोग्लोबिन हो गया, तो अगर हीमोग्लोबिन का जो लेवल है वो कम हो जाता है वो थैलेसीमिया होता है। और एनीमिया मतलब होता है कि ब्लड का जो पोटेंशियल है वो कम हो जाना। अभी आप मतलब बहुत छोटा सा माइन्यूट सा ही डिफरेंस है। एनीमिया मतलब होता है खून की कमी हो जाना, मतलब स्कार्सिटी ऑफ ब्लड। और थैलेसीमिया का मतलब होता है खून उतना ही रहता है आपका जितना ब्लड को रिक्वायरमेंट है, बट उस ब्लड में आपका हीमोग्लोबिन का जो परसेंटेज है वो कम हो जाता है, that is called thalassemia. और एनीमिया मतलब खून की कमी, जैसे आदमी होता है कि खून की कमी हो गई, now some blood has to be diffuse in such body. लेकिन थैलीसीमिया में डिफ्यूज़न नहीं होता। थैलीसीमिया में क्या होता है कि जो हमारा ब्लड होता है उसका जो हीमोग्लोबिन लेवल होता है वो डाउन होता है, उस चीज़ को थैलीसीमिया कहते हैं। I hope anaemia और थैलीसीमिया आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं बोनस इन्फॉर्मेशन में। तो आज की बोनस इन्फॉर्मेशन है कि जो यमुना एक्सप्रेस वे है उत्तर प्रदेश का, उसको रीनेम प्रपोज किया जा रहा है उसका, और उसका नेम रीनेम जो है प्रपोज किया जा रहा है फॉर्मर हमारे जो पीएम थे अटल बिहारी वाजपेयी पे। चलिए आज के लिए आपका एक छोटा सा क्वेश्चन है, आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि डिफरेंस क्या होता है एक्स और फॉर्मर में। जैसे कहते नहीं है कि आ, अगर हम बोलेंगे कि जो हमारे मनमोहन सिंह थे तो श्री मनमोहन सिंह हमारे एक्स पीएम थे और अटल बिहारी वाजपेयी के आगे हमने फॉर्मर लिखा है, तो आप कमेंट करके बताइए कि एक्स और फॉर्मर में बेसिक डिफरेंस क्या होता है। I hope आज का जो एपिसोड है वो आपको अच्छा लगा होगा, थोड़ा सा बड़ा हो गया बट इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और पूरा सुनने के लिए thank you, thank you so much. और हमेशा मेरा एक ही कहना रहता है कि हंसते रहिए। पहले जो हमने ज्ञान बोला था कि समस्या का सामना करना है, लेकिन अगर हंसते हुए सामना करेंगे तो डेफिनेटली उस समस्या का आप समाधान अपने हक में पाएंगे। तो तब तक खुश रहिए। जय हिंद।